नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top. मैं हूं आदेश पुरी। बिहार में फर्जीवाड़ा खासकर नौकरियों में एक बहुत बड़ा कहें तो हिस्सा बन चुका है। कोई भी परीक्षा हो और उसमें फर्जीवाड़ा के सबूत न मिले, मामले ना आए, ऐसा हो नहीं सकता है। चाहे वो शिक्षक बहाली हो जिस पर विजिलेंस का जांच बैठा हुआ है, या और हाई कोर्ट में ऐसा कहा गया कि एक लाख से अधिक फर्जी शिक्षक बहाल हो चुके हैं। वही हम बात करें सिपाही की परीक्षा हो, आ, फिर से दरोगा की परीक्षा में भी आरोप लगते रहते हैं। फिर से आपको अभी बीएसएससी प्रथम इंटर स्तरीय का काउंसलिंग चल रहा है, अभी तक संतानवे कैंडिडेट ऐसे पकड़े गए हैं जिन पर ये आरोप है कि उन्होंने परीक्षा में सॉल्वर गैंग को बैठाया था। तो वही आपको बताएं कि अमीन की परीक्षा सत्रह सौ सड़सठ अमीन की परीक्षा कुछ दिन पहले हुई थी, दो सालों से चल रही थी। उसे पिछले दिनों हाई कोर्ट ने पूरे परीक्षा प्रक्रिया को रद्द कर दिया। तो वही आपको बताएं कि अभी एक खबर महत्वपूर्ण ये आ रही है कि फर्जी कागज़ के आधार पर बहाल किए गए छियानवे संविदा अमीन को बर्खास्त किया गया है और जितना भी उन्होंने वेतन लिया है उन सब की उगाही उनसे की जाएगी। आपको हम मामला पूरा बताते हैं। इसमें है कि बिहार भूमि सर्वेक्षण की बहाली में बड़ी धांधली सामने आई है। फिलहाल फिलहाल फर्जी सर्टिफिकेट पर बहाल छियानवे अमीनों को बर्खास्त कर दिया गया है। जांच चल रही है। इसके बाद संविदा पर बहाल सभी अमीन और दूसरे पदधारकों के सर्टिफिकेट की जांच का आदेश दिया गया है। अड़तीस अमीनों ने एक ही विश्वविद्यालय का फर्जी सर्टिफिकेट जमा किया था। बाकी अंठावन अमीनों के सर्टिफिकेट अलग अलग संस्थानों के हैं। भू अभिलेख निदेशक जय सिंह ने गुरुवार को यह बताया कि बर्खास्त किए गए अमीनों से वेतन के मद में हासिल राशि की वसूली और फर्जीवाड़ा के आरोप में प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश दिया गया है। आपको बता दें कि अड़तीस अमीनों की बहाली के लिए फर्जी सर्टिफिकेट का इंतजाम झांसी स्थित बुंदेलखंड विश्वविद्यालय से किया गया था। सबने इस विश्वविद्यालय से सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा का प्रमाण पत्र जमा किया। सर्टिफिकेट के सत्यापन के लिए सभी प्रमाण पत्रों को बुंदेलखंड विश्वविद्यालय भेजा गया, जहां के कुल सचिव ने दो बार पत्र लिखकर बताया कि इस विश्वविद्यालय में सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा की पढ़ाई होती ही नहीं है। विश्वविद्यालय का आखिरी पत्र 19 नवंबर को आया। इसके बाद बर्खास्तगी की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। अन्य अंठावन अमीनों का सेवा से हटाया गया है। उनके सर्टिफिकेट अलग अलग संस्थानों से हैं, लेकिन जांच में सब फर्जी पाए गए। इन सब ने प्राविधिक शिक्षा परिषद लखनऊ, सर्वपल्ली राधाकृष्णन यूनिवर्सिटी भोपाल, दूरस्थ शिक्षा निदेशालय राजस्थान, डॉक्टर सी वी रमन विश्वविद्यालय Bilaspur, government polytechnic Bharuch, Mewar university Rajasthan, Annamalai university Tamil Nadu, Himalaya university Himachal Pradesh के अलावा अन्य शिक्षण संस्थानों के फर्जी सर्टिफिकेट जमा कराए थे। वही बताएं कि आपको भू अभिलेख के निदेशक जय सिंह ने बताया कि विश्वविद्यालय से जवाब मिलने के बाद सभी अमीनों को अपना पक्ष रखने के लिए स्पष्टीकरण पूछा गया। किसी ने जवाब नहीं दिया, सबने समय की मांग की। उन्होंने बताया कि प्राथमिकी उन जिलों में होगी जहां ये तैनात किए गए हैं। संबंधित बंदोबस्त पदाधिकारी प्राथमिकी दर्ज कराएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि कैसे बिहार में बहालियां होती हैं और छियानवे अमीनों को बाहर किया गया है। अड़तीस अमीन जो हैं वो बुंदेलखंड विश्वविद्यालय से उन्होंने अपना सर्टिफिकेट दिखाया, लेकिन वहाँ उसकी पढ़ाई ही नहीं होती है। इसके अलावा एक भी कैंडिडेट ऐसे नहीं दिखाई दिए जो बिहार से किए हों। पता नहीं बिहार में ये कोर्स होता भी है या नहीं होता है, लेकिन आपको बता दें कि अमीन की बहाली अभी फ़िलहाल इस महीने बिहार में काफ़ी विवादों में रही है। सत्रह सौ सड़सठ अमीन जिनका सब कुछ पूरा हो गया था, उनका ज्वाइनिंग का इंतज़ार था, काउंसलिंग का इंतज़ार था, उनको उनके विज्ञापन में डिग्री को लेकर ही केस किया गया और राज्य सरकार केस हार गई। हाई कोर्ट ने पूरे परीक्षा प्रक्रिया को रद्द कर दिया और तीन महीने के अंदर में फिर से पूरे परीक्षा प्रक्रिया को पूरा करने का आ, कहा गया है विभाग को। तो वही आपको बताएं कि छियानवे अमीन फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर बहाल हुए हैं, जिन पर प्राथमिकी दर्ज तो होगी ही, उनको वेतन में जितना पैसा मिला हुआ है सबका वसूल किया जाएगा। तो बता दें आपको कि फर्जी सर्टिफिकेट और फर्जीवाड़ा बिहार में काफ़ी फेमस रहा है। आ, इसी तरह हाई कोर्ट में एक याचिका दायर हुआ था 2013 में, जिसमें यह कहा गया कि एक लाख से अधिक शिक्षक बिहार में फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर बहाल हुए हैं और पिछले छः सात सालों से विजिलेंस का जांच चल रहा है। हाई कोर्ट ने विजिलेंस जांच दिया था, लेकिन उसमें भी जो शिक्षक हैं, जो जानने जो शिक्षा विभाग से जुड़े हुए लोग हैं, उनका कहना है कि इस जांच में भी असलियत सामने नहीं आ पाएगी क्योंकि बहुत बड़ी संख्या है और डॉक्यूमेंट्स में बहुत ज़रा उसमें भी लेन देन में भी बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा किया जा रहा है। तो फर्जी और फर्जीवाड़ा बिहार के हर एक एग्ज़ाम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है और सबसे बड़ी बात कि सरकार अब कार्रवाई करना शुरू की है, लेकिन आ, अन्य विभागों में भी ये कार्रवाई जो है बड़े स्तर पर नहीं की जा रही है और जो ये फर्जीवाड़ा करते हैं उन पर भी नकेल करने की नकेल कसने की कोशिश नहीं की जा रही है, जो काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। सरकार को ऐसा करना चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।